दोस्तों, उत्तर प्रदेश सरकार ने हाल ही में यूपी पंचायत सहायक भर्ती 2023 का नोटिफिकेशन जारी कर दिया है। उत्तर प्रदेश पंचायत सहायक जॉब्स के लिए जो योग्य एवं इच्छुक अभ्यर्थी विभाग के द्वारा निर्धारित शैक्षणिक योग्यता की पात्रता रखते हैं, वो अभ्यर्थी अंतिम तिथि से पूर्व इस फॉर्म को भर के यूपी पंचायत सहायक भर्ती में अपना दावेदारी योग्यता साबित कर सकते हैं। तो इसी के बारे में हम लोग अभी इस क्लास के अंदर पूरी तरह से डिटेल बात करेंगे कि इस फॉर्म को भरने के लिए आपकी योग, योग्यता क्या होनी चाहिए, उम्र सीमा क्या होना चाहिए, इस फॉर्म को भरने के लिए आवेदन शुल्क क्या लिया जाएगा, इस फॉर्म को भरने के लिए लास्ट डेट क्या है, इन सभी बातों पर हम लोग विशेष रूप से बात करने वाले हैं। और आप भी नौकरी की तलाश करते हैं तो इस वीडियो को आप ज़रूर देखिए अंत तक, और आप योग्यता है तो इस फॉर्म को भर के नौकरी के लिए एक कदम आगे बढ़ाइए। दोस्तों, इस क्लास के अंदर आप लोग शुरू से अंत तक जरूर जुड़े रहिएगा और इसमें यूपी सहायक पंचायत सचिव पंचायत पंचायती राज विभाग के द्वारा से जो वैकेंसी है इसके बारे में पूरा डिटेल से समझने का प्रयास कीजिए। ये नोटिफिकेशन 9 जनवरी 2023 को उत्तर प्रदेश की सरकार के द्वारा से निकाली गई है। और देखिए, शासनादेश संख्या तैंतालीस छिहत्तर तैंतीस तीन दो हज़ार बाईस और नौ सौ नवासी ऑब्लिक दो हज़ार इक्कीस, यानी कि दिनांक 4 जनवरी 2022 के अंतर्गत पंचायत सहायक accountant cum data entry operator के पद पर चयन हेतु निम्नांकित योग्यता विवरण के अनुसार आवेदन पत्र योग्य अभ्यर्थी से आमंत्रित किए जाते हैं। यानी डाटा एंट्री ऑपरेटर के ये पोस्ट है, ध्यान रखना है। कुल पोस्ट की बात करें तो 3544 पोस्ट है, यानी 3544 पोस्ट है। कुल सीटों की संख्या 3544। ग्राम पंचायतवार व वर्गवार अवशेष पदों का विवरण एवं आवेदन पत्र का प्रारूप पंचायती राज विभाग के वेबसाइट पर ये वेबसाइट दिया गया। इस वेबसाइट को हम लिंक कॉपी करके आप लोगों को डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल देंगे, वहां से भी आप लोग देख सकते हैं, पर उपलब्ध है। आवेदन तिथि की बात कर ले, 17 जनवरी से ये फॉर्म भरना शुरू हो चुका है, जो 2 फरवरी 2023 तक ये आवेदन आप कर सकते हैं। Panchayat sahayak accountant cum data entry operator के चयन की समय सारणी, समय सारणी यहाँ पर दिया गया है। भर्ती की जो प्रक्रिया है और इसका जो निर्धारित समय, इसको जान लेते हैं। सबसे पहले है ग्राम पंचायतों द्वारा आवेदन पत्र आमंत्रित करने की सूचना, ग्राम पंचायत के सूचना पट एवं मुनियादी द्वारा कराए जाने वाली अवधि, ये 14 जनवरी 2023 से स्टार्ट हो चुका है, जो 16 जनवरी 2023 तक अलग अलग पंचायतों में अलग अलग सीटों के बारे में दिया गया है। नंबर दो में है जिला पंचायत राज्य अधिकारी कार्यालय, विकास खंड कार्यालय एवं ग्राम पंचायत कार्यालय के आवेदन पत्र जमा करने की अवधि, यानी कि ये जो फॉर्म जमा करने हैं, ऑफलाइन फॉर्म जमा करना है, कहाँ कहाँ करना है, जिला पंचायती राज अधिकारी कार्यालय में विकास खंड कार्यालय एवं ग्राम पंचायत कार्यालय के आवेदन पत्र जमा करने की तिथि, यानी आप डिस्ट्रिक्ट में कर सकते हैं, अपने प्रखंड में कर सकते हैं और पंचायत के अंदर कर सकते हैं। तीनों अलग अलग जगह ये आवेदन जमा ली जाएगी, जिसका डेट है 17 जनवरी से स्टार्ट हो चुका है, जो 2 फरवरी तक, 2 फरवरी 2023 तक आवेदन लिया जाएगा। आगे बात कर लेते हैं जिला पंचायत जिला पंचायत राज अधिकारी कार्यालय व विकास खंड कार्यालय में प्राप्त आवेदन पत्रों से संबंधित ग्राम पंचायत को उपलब्ध कराने की ये जो अवधि है 3 फरवरी 2023 से लेकर 8 फरवरी 2023 तक। आगे बात कर लेते हैं ग्राम पंचायत में प्राप्त आवेदन पत्रों की श्रेष्ठता सूची यानी मेरिट लिस्ट तैयार करना एवं ग्राम पंचायत की प्रशासनिक समिति के समक्ष विचारार्थ प्रस्तुत किया जाना है। समिति द्वारा अनुमोदित श्रेष्ठता सूची को जिला स्तरीय समिति के विचारार्थ समिति के सदस्य जिला पंचायती राज अधिकारी को उपलब्ध कराने की अवधि है 9 फरवरी से लेकर 16 फरवरी के बीच। यानी कि आवेदन के आवेदक आवेदन करने के उपरांत मेरिट लिस्ट जो बनाया जाएगा और मेरिट लिस्ट बनाने के बाद उसको जिला भेजने का जो पूरा प्रक्रिया है ये 9 फरवरी से लेकर 16 फरवरी के बीच रहने वाला है। आगे बात कर लेते हैं जिलाधिकारी की अध्यक्षता में गठित समिति द्वारा परीक्षण प्रस्तुति 17 फरवरी 2023 से 24 फरवरी 2023 तक। जिलाधिकारी की अध्यक्षता में जो गठित किया जाएगा समिति, उसका परीक्षण जो है वो 17 फरवरी से स्टार्ट होगा, जो 24 फरवरी 2023 तक आयोजित की जाएगी। आगे है नंबर 6 में ग्राम पंचायत द्वारा नियुक्ति पत्र निर्गत कराए जाने की अवधि, यानी कि आप लोगों को जो ज्वाइनिंग कराई जाएगी वो 25 फरवरी 2023 से 27 फरवरी 2023 तक को आ, ये नियुक्ति की अवधि है। यानी कि आप लोगों को ज्वाइनिंग लेटर जो मिलेगा 25 फरवरी 2023 से 27 फरवरी 2023 तक आवेदन नियुक्ति के लिए यहाँ पर आप लोगों को दिया जाएगा नियुक्ति पत्र। अब आवेदन की प्रक्रिया क्या है ये जान लेते हैं। निर्धारित आवेदन के प्रारूप पर समस्त सूचनाएं अंकित कर व्यक्तिगत रूप से अथवा रजिस्टर्ड डाक से अपनी ग्राम पंचायत विकास खंड कार्यालय अथवा जिला पंचायती राज अधिकारी के कार्यालय में निर्धारित समय से उपलब्ध कराया जाएगा। समस्त चयन प्रक्रिया संख्या दिया है बयालीस ऑब्लिक दो हज़ार इक्कीस, बारह पैंतीस ऑब्लिक तैंतीस तीन दो हज़ार इक्कीस, नौ सौ नवासी दिनांक पच्चीस सात दो हज़ार इक्कीस के दिए गए प्रावधानों के अनुसार संचालित होगी। यानी कि आप लोग जो फॉर्म भरेंगे तो या तो आप हाथों हाथ जमा कर सकते हैं या फिर रजिस्ट्री करके रजिस्टर्ड डाक के माध्यम से भी ग्राम पंचायत के अंदर, प्रखंड के अंदर और जिला राज अधिकारी के अंदर जमा कर सकते हैं। ये दोनों प्रावधान है, दोनों तरह से आप जमा कर सकते हैं फॉर्म को हाथों हाथ या फिर आप स्पीड पोस्ट या फिर रजिस्टर्ड डाक के माध्यम से भी भेज सकते हैं। और 2021 के अंदर जो नियमावली बनाया गया उसी नियमावली के अधिकार के अनुसार इस पर यह चयन की प्रक्रिया रखी गई है।
अब हम लोग जान लेते हैं ये जो फॉर्म आप लोग भरेंगे उसका जो प्रारूप है, पंचायत सहायक accountant cum data entry operator पद हेतु आवेदन पत्र। आवेदन पत्र आप जिस पंचायत में फॉर्म भरना चाहते हैं वहाँ पर यहाँ पर लिखेंगे पंचायत का नाम, वो किस प्रखंड के अंदर है प्रखंड का नाम लिखेंगे, जि, जिस जनपद है वो जनपद का नाम यहाँ पर लिखेंगे। आवेदक का नाम लिखेंगे, पिता का नाम लिखेंगे, माता का नाम लिखेंगे, जन्मतिथि लिखेंगे, जन्मतिथि हाई स्कूल के अंक पत्र के अनुसार लिखेंगे। अब वो जो 1 जुलाई 2022 को कैंडिडेट जो फॉर्म भर रहे हैं उसका उम्र क्या हो रहा है यहाँ पर लिखेंगे। दोस्तों अगर आप लोगों को उम्र निकालने के लिए नहीं आता है तो आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइए, हम आप लोगों को उम्र निकालने के लिए ज़रूर बता देंगे कि 1 जुलाई 2022 को आपका उम्र कितना वर्ष हो रहा है, कितना महीना हो रहा है और कितना दिन हो रहा है। लिंग महिला पुरुष या अन्य जो है यहाँ पर भरेंगे। श्रेणी आप किस जाति से आते हैं वो यहाँ पर भरेंगे। उसके बाद अस्थायी पता, साथ में पत्र व्यवहार का पता यानी पत्र आपको जो पत्राचार किया जाएगा उसका पता। मोबाइल नंबर यहाँ पर भरेंगे, ये कंपलसरी है। ग्यारह नंबर में देख लेते हैं। ग्यारह नंबर में शैक्षणिक योग्यता भरेंगे, उच्चतम शिक्षा तक प्रमाण पत्र के साथ प्रमाण पत्र संलग्न करना है, ध्यान रखना। इसके साथ में आप लोगों को फोटोकॉपी भी इसके साथ लगाना है। हाई स्कूल किस बोर्ड से आप किए हैं उसका नाम यहाँ पर लिखना है, इसमें कौन कौन सा विषय रहा है वो लिखना है, पूर्णांक लिखना है, प्राप्तांक यानी टोटल मार्क्स लिखना है और यहाँ पर आपको कितना नंबर आया वो लिखना है। साथ में किस श्रेणी से पास किए यहाँ पर लिखना है और ओवरऑल कितना परसेंट बना यहाँ पर लिखना है। तो इसमें हाई स्कूल का लिखना है और नंबर दो में आप लोगों को इंटरमीडिएट का लिखना है। इसमें सेम टू सेम लिखना, अलग अलग इंटरमीडिएट आप जिस बोर्ड से पास किए हैं वो लिखना है, किस किस विषय से पास किए, पूर्णांक क्या था, प्राप्तांक कितना आया है नंबर, किस श्रेणी से पास किया और कितना परसेंट है। इससे ज़्यादा योग्यता आप रखते हैं, जैसे कोई भाई साहब होंगे ग्रेजुएशन तो इसमें पूरा डिटेल लिखेंगे, किस बोर्ड से यहाँ पर लिखेंगे, उसी तरह विषय लिखेंगे, पूर्णांक लिखेंगे, प्राप्तांक, श्रेणी और प्रतिशत। और कार्य अनुभव यानी वर्ष में अंकित करें, अगर कार्य अनुभव है तो यहाँ पर आप उसके बारे में डिटेल लिखेंगे। आगे नंबर तीन में कोविड नाइन्टीन से मृत व्यक्ति के वारिसान के रूप में आवेदन किया जा रहा है, हाँ या नहीं, यानी कि आपके कोई फैमिली में कोविड नाइन्टीन के दौरान अगर मृत हो गए हैं तो उसके बारे में यहाँ पर हाँ या नहीं में लिखेंगे। अगर कोई मृत हुआ है तो उनका नाम लिखेंगे यहाँ पर, आवेदक का मृत किस प्रकार के संबंध है वो लिखेंगे, मृत्यु की तिथि और उसका प्रमाण पत्र संलग्न करना है, रिपोर्ट एंटीजन ये सारा चीज़ को करना है। उसके बाद जो है नीचे घोषणा पत्र दिया गया है, घोषणा पत्र को पढ़ने के बाद आप यहाँ पर ये सिग्नेचर, अपना हस्ताक्षर और आप दिनांक देकर इस फॉर्म को सबमिट कर सकते हैं। सबमिट सबमिट करने के बाद प्राप्ति रसीद निश्चित रूप से रख लीजिएगा, ग्राम पंचायत का, प्रखंड खंड का यानी जिला पंचायती राज अधिकारी का, जहां पर आप लोग फॉर्म जमा कर रहे हैं उसका एक ये रसीद आप जरूर रख लेंगे। तो इस तरह से दोस्तों आप लोग अगर इसका इस फॉर्म को भरने के योग योग्यता है, आप फॉर्म भरना चाहते हैं तो निश्चित रूप से इस फॉर्म को भरिए। और इसमें क्या परेशानी आ रहा है आप हमारे कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं, हम आप उसका उत्तर निश्चित रूप से देंगे। तो दोस्तों, आप हमारे यूट्यूब चैनल पर पहली बार आए हैं तो हमारे चैनल एस अभिषेक सुमन को सर्च कर सकते हैं या फिर SUCCESS EDUCATION POINT चैनल को आप सब्सक्राइब कर सकते हैं, क्योंकि इस पर हम सभी प्रकार की गवर्नमेंट जॉब्स की जानकारी लेकर आते हैं। साथ साथ में स्टैटिक जीके करंट अफेयर्स को क्लास में पढ़ाते भी हैं, तो वो भी आप यहाँ पर पढ़ सकते हैं और तैयारी कर सकते हैं। तो आज की क्लास के लिए इतना ही। अगले क्लास में फिर से अगले जानकारी के साथ मिलते हैं। तब तक के लिए धन्यवाद दोस्तों। जय हिंद।